आज हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है और ऐसे मौसम में गर्मा गर्म समोसे तीखी और मीठी चटनी के साथ मिल जाएँ तो फिर क्या बात है। लेकिन हम जब घर पे समोसे बनाते हैं हम लोग तो कुछ प्रॉब्लम्स हम लोग को फेस करनी पड़ती है। वो हलवाई वाला टेस्ट, हलवाई वाला टेक्सचर नहीं आ पाता है हमारे इसमें समोसों में। ऐसा क्यों होता है? इसी सारी टिप्स और ट्रिक्स के साथ आज मैं अपनी ये वीडियो आप लोगों के साथ लेकर के आई हूँ, तो पूरी वीडियो देखिएगा। बहुत छोटी छोटी बारीकियाँ मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, क्योंकि आज की ये रेसिपी प्योर हलवाई की खुद की रेसिपी है। Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चलिए सबसे पहले हम फिलिंग तैयार करते हैं। तो फिलिंग के लिए हम एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया ले लेंगे, एक बड़ा चम्मच सौंफ का ले लेंगे और एक छोटा चम्मच जीरा का ले लेंगे। फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसके बाद इसको लो फ्लेम पे चलाते हुए अच्छी तरीके से भुनेंगे। ये मसाला जितना अच्छा भुनेगा उतनी ही अच्छी आपकी स्टफिंग तैयार होगी। और ये आ, इसका प्रपोर्शन ध्यान रखिएगा, इसी प्रपोर्शन में आप मसाले को लीजिएगा। मसाला हमारा भुन गया है। अगर आपके पास इमाम दस्ता हो या ये हो तो आप इसी में कूटिएगा, अगर ना हो तो आप मिक्सी में इसको दरदरा पिस लीजिएगा। अब हम अपनी फिलिंग स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है थोड़ा सा तेल। तेल गरम होने पे हमने डाल दिया है इसमें हींग। हींग थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा और इसके बाद अदरक हरा मिर्चा इसमें क्रश करके डाल दीजिएगा। पेस्ट नहीं बनाइएगा, थोड़ा क्रश करके डालिएगा। उबले हुए आलू लेंगे वो डाल देंगे। अब आपको लग रहा होगा कि इतने बड़े बड़े आलू क्या होंगे, इतने बड़े आलू से कैसे फिलिंग हो पाएगी। तो बस आगे देखते रहिए, हम आपको रीज़न बताएंगे कि हमने बड़े आलू क्यों लिए हैं। अब इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डाल दीजिए, काजू डाल दीजिए, किशमिश डाल दीजिए और भी कोई मेवे अगर आपको डालने हो तो वो डाल दीजिए। थोड़ी हल्की उबली हुई मटर डाल देंगे, बिल्कुल कच्ची मटर इसमें नहीं डालिएगा। इसके बाद इसमें जो हमने अभी मसाला तैयार किया था वो डाल देंगे, अमचूर पाउडर डाल देंगे और खूब ढेर सारा धनिया, सारी चीज़ें एक साथ डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम कर देंगे और अब हमको इसकी करनी है अच्छी वाली भुनाई। जितना अच्छा ये मसाला भुनेगा उतना ही अच्छा स्वाद आपके समोसे में आएगा। देखिए दो ही चीज़ उसमें मेन होती है समोसे में, एक आउटर लेयर खूब अच्छी क्रिस्पी होनी चाहिए और अंदर की फिलिंग खूब चटपटी होनी चाहिए। ये देखिए अब हम इसको मैश कर रहे हैं। तो हमने आलूओं को साबुत इसीलिए थोड़ा-थोड़ा रखा था जिससे कि हम इसे अच्छी तरीके से भून सकें। बिल्कुल जब हम मैशी आलूओं को जब हम भूनते हैं ना तो अच्छी तरह से वो भून नहीं पाते हैं, तो इसीलिए आलूओं को थोड़ा बड़ा रखिएगा। जब खूब अच्छी तरह से भून जाए तब उन्हें मैश करिएगा। ढाई कप के करीब हमने जो है आटा लिया है इसमें, यानी मैदा लिया है। उसमें हमने डाल दिया है स्वाद के हिसाब से नमक, थोड़ा ही नमक डालिएगा, हल्का सा।
थोड़ी सी अजवाइन डाली है और देखिए मैंने दो चीज़ इसमें डाली। एक मैंने एक चौथाई कप इसमें डाल दिया है घी। अगर आपको वनस्पति घी मिल जाए तो तो बहुत ही अच्छी बात है। मैंने इसमें देशी घी का यूज़ किया है और एक चौथाई कप इसमें हम कुकिंग ऑयल का डाल देंगे। ये दोनों ही चीज़ डालनी बहुत ज़रूरी है अगर आपको अपने समोसे की आउटर लेयर काफ़ी देर तक क्रिस्पी रखनी है। देखिए होता क्या है कि हम बहुत खस्ता बनाते हैं, जब हम छानते हैं, धीमी आंच पे भी छान रहे हैं, सब कुछ है, तो वो छन करके तुरंत तो बहुत क्रिस्पी लगता है, लेकिन अगर बाई चांस हमें थोड़ी देर रखना पड़ता है ना तो उसके बाद वो थोड़ा सौगी सा हो जाता है। लेकिन अगर आपने दोनों चीज़ें डाली ना, इसमें घी भी डाला और रिफाइंड भी डाला, तो आपके समोसे बहुत देर तक क्रिस्पी बने रहेंगे। इसके बाद आटा कैसा लगाना है, आटा इसका सख्त लगाना है। सख्त आटा लगाने के बाद कम से कम आप देख सकते हैं कि आटा हमारा कितना सख्त है। हमने इसको 10-15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखा, उसके बाद भी इसका टेक्सचर इस तरीके का है कि मुझे अच्छा दम लगाना पड़ रहा है। फिर से इसको हल्का सा मल लीजिएगा और इसके बाद इसकी हम लोइयाँ काट लेंगे। आपको जितना बड़ा samosa बनाना है, मैंने थोड़ा मीडियम साइज़ का samosa बनाया था, एक दो थोड़े बड़े बन गए थे और मीडियम साइज़ के समोसे मैंने बनाए थे। आपको जैसा शेप मतलब जो साइज़ चाहिए, बड़ा साइज़ चाहिए बड़ी लोइयाँ काट लीजिए, छोटा चाहिए छोटी काट लीजिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब बेलने का क्या है, बेलना हमको इसको ओवल शेप में है और एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, पूड़ी की तरह से पतला नहीं करिएगा इसको। रोटी और पूड़ी की तरह से हमें इसको पतला नहीं बेलना है, ना बहुत मोटा रखना है ना बहुत पतला रखना है, हल्का सा थिकनेस होनी चाहिए इसमें, थोड़ा थिक होना चाहिए। देखिए जैसे ये दिख रहा है ना, इतनी थिकनेस रखनी चाहिए, तभी जो ऊपर की लेयर है ना वो बहुत अच्छी लगती है। बीच में से काटेंगे और इसके बाद मैं आपको इसकी फिलिंग करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले एक एच पे हम पानी लगा लेंगे और इसके बाद जैसे फोल्ड करके दिखा रहे हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से फोल्ड करेंगे। इसके बाद जो स्टफिंग हमने तैयार की थी वो खूब अच्छे से इसमें भर दीजिए और इसके बाद जो बाहर की लेयर और बची है उस पर भी हम पानी लगा लेंगे और देखिए किस तरह से इसको फोल्ड करना है। देखिए एक तो सिंपल इस तरह से होता है कि आप पूरा ऐसे ही चिपका दीजिए, दूसरा ये कि इस तरीके से एक बीच में फोल्ड बनाइए जो कि हलवाई लोग करते हैं और उसके बाद इसको करिएगा ना तो वो जो तिकोना बैठने वाला samosa बिल्कुल नहीं लगता है, वो वाला samosa आपका तैयार होगा इस तरीके से शेप में। देखिए आगे पीछे दोनों हमने दिखा दिया, एक और आपको करके दिखाती हूँ तो बिल्कुल उसी तरीके से इस तरीके से बना सकते हैं। देखिए कितना अच्छा प्रॉपर शेप इसका आया है, तो बिल्कुल इसी तरीके से आप बना सकते हैं। जब तक आप शेप देख रहे हैं तब तक आप एक और इम्पॉर्टेंट काम कर लीजिए। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और रेसिपी अगर पसंद आ रही हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। अब कढ़ाई में जो घी या तेल आपने डाला है उसका टेम्परेचर देखिए, मैंने थोड़ा सा इसमें आटा डाल करके देखा, बहुत हल्के से बबल्स दिख रहे हैं ना, बस इतना ही टेम्परेचर हमको ऑयल का चाहिए। अब इस टाइम हमने क्या किया है, डालने के बाद हम थोड़ी देर के लिए गैस को बंद कर देंगे। हल्के हल्के जब बबल्स आपको दिखने लग जाएं तब हम फिर से ऑन करेंगे।
फ्लेम को हम मीडियम से लो की तरफ रखेंगे। पहले कलछी बिल्कुल नहीं लगाइएगा। जब आपको दिखे कि आपके समोसे हल्के से ऊपर आने लग गए हैं तब आप इसमें कलछी लगाइएगा और इसको एक बार पलट दीजिएगा। बहुत कई बार अलटना पलटना नहीं करना है। अच्छे से धीमी आंच पे देखिए कम से कम 12 से 15 मिनट लगता है एक बैच आपका तलने में समोसे के। अगर आपने इससे पहले निकाला ना तो वो समोसे में बात नहीं आएगी जो हलवाई वाली होती है। तो बड़े इत्मीनान से अपने समोसों को तलिएगा अगर आपको बिल्कुल वही हलवाई वाला टेक्सचर चाहिए। तो फ्रेंड्स आपने देखा अभी तक मैंने आपको बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स मैंने बता दिए, बहुत ही लाजवाब और स्वादिष्ट एकदम परफेक्ट क्रिस्पी अच्छे वाले समोसे बनाने के। और आपको मेरे समोसों का टेक्सचर देख करके पता ही चल रहा होगा कि ये कितने परफेक्ट बने थे। बच्चों ने तो ऐसे चट कर दिए कि मतलब जब मैं छान छान के निकालती जा रही थी, बड़ी ही मुश्किल से एक फ़ोटो लेने दी बच्चों ने, वरना तो जैसे ही मैं छान के निकाल रही थी बच्चे बैठ करके खा रहे थे, क्योंकि जाड़ों की छुट्टियाँ चल रही हैं और सब बच्चे इकट्ठा हुए हैं। तो आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट ये समोसे बन करके तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स होप करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी। आप ज़रूर से इसको ट्राई करेंगे और अगर ट्राई करिए तो हमें ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.